इस क्वेश्चन में हाफ लाइफ दिया हुआ है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का 1386 सेकेंड्स। आपसे पूछा गया है specific rate constant for the reaction, तो ध्यान देना स्पेसिफिक रेट कांस्टेंट का मतलब क्या होता है, के, तो आपको के पता करना है। तो ध्यान देंगे फर्स्ट ऑर्डर का जो टी हाफ होता है उसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, टी हाफ इक्वल टू होता है point six nine three by K। आपको के निकालना है तो के क्या होगा, point six nine three by T half. अब टी हाफ के वैल्यू को पुट कर दो तो point six nine three divided by one three eight six. अब इसको ऊपर जो है आप लिख सकते हो six nine three into ten to power minus three divided by one three eight six. अब ये जो है दो बार में कैंसिल हो जाएगा तो अल्टीमेटली हो जाएगा K equal to ten to power minus three by two, यानी हो जाएगा point five into ten power minus three second inverse. तो आप देखोगे आपका आंसर किससे मैच करेगा, तो हमारा आंसर ऑप्शन बी से मैच करेगा। तो ये था इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर एनालिसिस। मूव करता हूँ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।